नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल SSC exam warrior में। दोस्तों SSC GD CONSTABLE के अभी मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए नोटिस आप लोगों का आ चुका है और दोस्तों किस तरीके से मेडिकल आप लोग का कंडक्ट कराया जाएगा वो सब इस वीडियो में जानेंगे। डॉक्यूमेंटेशन से लेकर आप लोग का फाइनल मेडिकल तक आप लोगों का किस तरीके से होगा, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन 2018 में मेरा मेडिकल किस तरीके से कंडक्ट कराया गया था वो भी मैं आप लोगों को पूरे एक्सपीरियंस के साथ बताऊँगा। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, आप लोग जब वहाँ जाएंगे तो आप लोगों को एंट्री की जाएगी। एंट्री के टाइम पर आप लोग के जो है ग्रुप डिवाइड कर दिए जाएंगे। कुछ ग्रुप डिवाइड होते हैं, जैसे 20 का कहीं पर ग्रुप बनाया जाता है, कहीं पर 30 का ग्रुप बनाया जाता है। तो इस तरीके से ग्रुप बना दिए जाते हैं कैंडिडेट्स के। जब आप लोग एक ग्रुप डिवाइड हो जाएंगे उसके बाद देखिए आप लोग अपने ग्रुप के अकॉर्डिंग ही मेडिकल कंडक्ट कराया जाएगा। डॉक्यूमेंटेशन होगा, डॉक्यूमेंटेशन में किस तरीके से होगा वो बता देता हूँ। डॉक्यूमेंटेशन में आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे एक साथ बैठाकर। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन के बाद आप लोगों को, डॉक्यूमेंटेशन से पहले आप लोगों का जो है बायोमेट्रिक होता है और उसके बाद जो है आप लोगों के डॉक्यूमेंटेशन होते हैं। सभी डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे जिसमें आप लोगों का जो डेट है वो मैच की जाएगी, यानी टेंथ की मार्कशीट मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप लोग की जो है डेट ऑफ बर्थ है या नहीं है, आप लोग का मेडिकल जो आप लोग का ये ओबीसी या एससी या एसटी का जो सर्टिफिकेट है वो चेक किया जाएगा। तो आप लोग का रिजर्वेशन सर्टिफिकेट चेक किया जाएगा और अगर आप लोग के पास रिजर्वेशन सर्टिफिकेट नहीं होगा तो आप लोगों को जो है जनरल में काउंट किया जाएगा और उसके अकॉर्डिंग अगर आप लोगों ने एज रिलैक्सेशन लिया है तो कहीं ना कहीं आप लोगों को भर्ती प्रक्रिया से भी बाहर होना पड़ सकता है। जो आप लोगों का सर्टिफिकेट है वो एज़ पर एसएससी रूल के अकॉर्डिंग होने चाहिए। जो भी एनएक्सएस एसएससी ने अलाउड किया है उसके अकॉर्डिंग आप लोग का जो है सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। इसके बाद देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंटेशन के लिए मैंने स्पेशल वीडियो बना दी है मेडिकल के रिगार्डिंग है, तो मेडिकल के रिगार्डिंग इसमें ज़्यादा जानेंगे। डॉक्यूमेंट्स की वीडियो के लिए आप लोग सेपरेट वीडियो देख सकते हैं। अब देखिए जब आप लोगों का ग्रुप डिवाइड हो जाएगा, नहीं आप लोगों का एक ग्रुप बन जाएगा तो उसमें जो है 25 से 30 कैंडिडेट होंगे, इससे ज़्यादा कैंडिडेट नहीं लिए जाएंगे एक ग्रुप के अंदर। उसके अकॉर्डिंग आप लोगों के जो है डॉक्टर्स डिवाइड होते हैं। जैसे एक मेडिकल स्टैंडर्ड पर 4 से 5 डॉक्टर होते हैं तो 4 से 5 ग्रुप बनाए जाते हैं। तो जो भी आप लोगों का सीएम डॉक्टर रहेगा, जो भी आप लोगों का मेडिकल डॉक्टर अपॉइंट किया जाएगा उसके अकॉर्डिंग हो रहा है। और डॉक्टर पे काफ़ी डिपेंड करता है दोस्तों कि कुछ डॉक्टर ऐसे होते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा रीमेडिकल देते हैं, कुछ होते हैं कि जो है सिक्स बाय नाइन को भी अलाउड कर देते हैं। फिर आप लोग का हीमोग्लोबिन जो है उस पर भी ज़्यादा ध्यान दिए, जैसे 12 से 18 तक जो है आप लोग का ले लेते हैं। इसके बाद जो आप लोग का बात करते हैं हम आगे डिस्टेंस विजन की, तो सिक्स बाय नाइन भी ले लेते हैं। और बीपी की बात करें तो 140 तक भी अलाउड किया था हमारे यहाँ, जो हमारे मेडिकल डॉक्टर थे उसने 140 तक भी अलाउड किया था। वहीं पल्स रेट भी 80 तक जो है अलाउड कर दी थी। अभी मेडिकल स्टैंडर्ड में बात करेंगे तो सबसे पहले जो है आप लोगों का हॉस्पिटल भेजा जाता है। ग्रुप के अकॉर्डिंग आप लोगों को हॉस्पिटल भेजा जाता है और जो आप लोगों का नियरेस्ट हॉस्पिटल रहेगा वहाँ पर हॉस्पिटल भेजा गया। अगर आप लोगों के कैंपस के अंदर सुविधा होगी तो वहीं पर करा लिया जाएगा और नहीं होगी तो आप लोगों को एक मेडिकल हॉस्पिटल भेजा जाएगा, प्राइवेट हॉस्पिटल हो सकता है। तो वहाँ पर आप लोगों का ब्लड लिया जाएगा, यूरिन लिया जाएगा और एक्सरे लिया जाएगा। ये तीन रिपोर्ट होंगी जो कि नेक्स्ट डे आप लोग को मिलती हैं। तो इस कारण से पहले दिन आप लोग का सिर्फ ब्लड, यूरिन और एक्सरे काम का काम होता है और एक ग्रुप डिवाइड होता है, ये सब काम होते हैं पहले दिन। और उसके बाद जो है नेक्स्ट डे आप लोगों का कंप्लीट मेडिकल शुरू होता है। जब आप लोग की रिपोर्ट अगले दिन आ जाएगी तब आप लोग का जो है मेडिकल प्रोसेस शुरू होगा। नेक्स्ट डे आप लोगों को बुलाया जाएगा, कुछ फॉर्म फिल कराए जाएंगे सेकेंड डे। इसके बाद जो है मेडिकल डॉक्टर आप लोगों का मेडिकल एग्जामिनेशन लेगा। तो यहाँ से जो है आप लोगों का मेडिकल प्रोसेस शुरू होता है नेक्स्ट डे से। और ये किस तरीके से होता है वो जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोगों का जो हो हैंड है वो आप लोग चेक किए जाते हैं कि प्रोसेस किस तरीके से भी हो सकता है। मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ हैंड गेस्टर्स चेक किए जाते हैं जिसमें आप लोगों का हैंड का एंगल होगा, ये सब चेक किया जाएगा। बीपी आप लोगों का चेक किया जाता है। बीपी की बात करें तो 140 तक जो है आप लोग का चल जाता है। हमारे यहाँ तो मेडिकल डॉक्टर ने 140 तक अलाउड किया था, तो 140 तक जो है चल जाता है। इंटरनल पार्ट्स चेक किए जाते हैं सभी। उसके बाद जो है हैंड का मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ। और फिंगर्स होती हैं वो भी चेक की जाती हैं। हाथ कांप तो कांपता तो नहीं आप लोगों का, ये भी चेक किया जाता है। टंग के अंदर देखिए, जीभ के अंदर प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पर कुछ डॉक्टर्स चेक कर लेते हैं, यानी कुछ रीडिंग करा के देख लेते हैं, तो इससे पता चल जाता है कि आप लोग हकलाते तो नहीं हैं या तो तुतलाते तो नहीं है, तो ये सब पता चल जाता है। तो जीभ चेक की जाती है, पढ़ के चेक की जाती है, ऐसे कोई अलग से चेक नहीं की जाती है। नोज़ होती है, डिटेल चेक होती है, डीएनएस प्रॉब्लम है तो नहीं आप लोगों को, या फिर आप लोग की डीएनएस में क्या है, आप लोग की नोज़ की हड्डी बढ़ जाती है, तो ये सब प्रॉब्लम्स चेक ये सब चेक किया जाता है। लाइट मार के चेक कर सकते हैं, या फिर कई मेडिकल पर आप लोग का जो है मशीन भी होती है चेक करने की, तो उससे भी चेक करते हैं। इसके बाद देखिए कान चेक किए जाते हैं। कान में देखिए चेक करने के लिए दो, एक तो येलो कलर की एक मशीन होती है उससे चेक किया जाता है, और एक एक और जो है तरीका था वहाँ पर आप लोगों को साउंड साउंड उससे चेक किया जाता है। आप लोगों को खड़ा कर दिया जाता है तो आप लोगों को एक बीप की साउंड आती है, तो किधर से बीप की साउंड आ रही है वो आप लोगों को बताना होता है। तो लगातार आप लोगों को पता नहीं चलेगा किधर से वो साउंड दे रहे हैं, आप लोगों को बोलना होगा कि लेफ्ट है या राइट है, तो इससे आप लोग के ईयर चेक किए जाते हैं। विजन में देखिए डिस्टेंस विजन होगा, कलर विजन होगा जो होगा आप लोगों का, ये नियर विजन होता है। तो यहाँ पर डिस्टेंस विजन बीस फुट की दूरी से आप लोगों को पढ़ाया जाता है चार्ट। इसमें देखिए कुछ डॉक्टर्स होते हैं वो सिक्स बाय नाइन तक ले लेते हैं। अगर आप लोग की कोई एक आई सिक्स बाय नाइन है और एक आई सिक्स बाय सिक्स है तो आप लोग क्वालिफाई कर लेते हैं। बाकी मेडिकल स्टैंडर्ड तो सिक्स बाय सिक्स का ही बोलता है। इसके बाद कुछ होते हैं दोनों सिक्स बाय नाइन पर ले लेते हैं, कुछ होते हैं एक भी सिक्स बाय नाइन है तो आप लोग को रिजेक्ट कर देते हैं। तो इसलिए मैंने कहा था डॉक्टर पे काफ़ी डिपेंड करता है। और इसके लिए आप लोग एक काम कर सकते हैं, जो भी आप लोग को चार्ट रहेगा, जैसे आप लोग का चार्ट इस तरीके से होता है, ए ओ एक्स, इसके बाद जो भी वर्ड होते हैं वो इस तरीके से लिखे होते हैं। तो आप लोग इस तरीके से वर्ड लिखे होते हैं चार्ट के ऊपर और ये आप लोगों को पढ़ने होते हैं। आप लोगों को पता है कि सिक्स बाय सिक्स और सिक्स बाय आप ऊपर तक के तो क्वालिफाई कर पाएंगे। इस बार सिक्स बाय सिक्स और सिक्स बाय नाइन की जो लाइनें होती है इनको आप लोग याद कर लीजिएगा, तो आप लोगों को ईजी रहेगा वहाँ पर बोलना। देखिए एक बार तो सीधी पढ़ाई जाती है, एक बार उल्टी पढ़ाई जाती है, तो याद होने पर भी कई बार दिक्कत हो जाती है बोलने में, तो एक बार सीधी और उल्टी की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आप लोगों से दो ही तरीके पूछ जाएंगे, एक बार पूछा जाएगा डब्ल्यू बी सी डी को पढ़ो और एक बार पूछ जाएगा उल्टा पढ़िए, तो आप लोगों को उल्टा पढ़ने के लिए डी सी बी डब्ल्यू को याद करना पड़ेगा। याद करके ले गए तो काफ़ी आप लोगों को सोच के याद जवाब देना होगा, इस कारण से दोनों तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ये मैंने बता दिया। और नियर विजन में तो कोई प्रॉब्लम आती ही नहीं है किसी कैंडिडेट्स को। कलर विजन की बात करें तो इसमें कलर विजन प्रॉब्लम आ जाती है, तो कलर विजन के लिए अगर आप लोगों को रीमेडिकल भी नहीं दिया जाएगा, डायरेक्ट डिस्क्वालीफाई किया जाता है। देखिए कलर विजन जो प्रॉब्लम है ये आप लोगों का डिसीज दूर नहीं होती है, तो अगर आप लोगों को कलर विजन है तो आप लोग किसी भी तरीके से क्वालिफाइड नहीं हो पाएंगे। ये सब होता है, मैंने सब आप लोगों को डिटेल वाइज बता दिया है किस तरीके से मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है SSC GD CONSTABLE के अंदर। और ये सभी मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद लास्ट में क्वालिफाइड आप लोगों को बताए जाएंगे कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं, कितने not qualified है, ये सब बताए जाते हैं। और जो भी कैंडिडेट्स not qualified होते हैं उनको रीमेडिकल दिया जाता है। तो रीमेडिकल के लिए आप लोगों का टाइम होता है पंद्रह से बीस दिन के बीच में आप लोगों को सी एम ओ से साइन करा के ले जाने होते हैं और जमा कराने होते हैं, और उसके बाद जो है आप लोगों का रीमेडिकल प्रोसेस कंडक्ट कराया जाता है। पिछली बार काफ़ी टाइम लग गया था रीमेडिकल होने में, तो इस कारण से मैक्सिमम कैंडिडेट क्वालिफाइड हो गए थे। और इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि दो हज़ार तेईस की भर्ती प्रक्रिया के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है और जनवरी से पहले जो है आप लोगों को भर्ती प्रक्रिया भी कंप्लीट करनी है एसएससी को, तो इस कारण से इस बार जो है कम समय दिया जाएगा रीमेडिकल में। तो रीमेडिकल के भरोसे ना रहें, किसी भी तरीके से आप लोग क्वालिफाइड हो जाएं SSC GD medical के अंदर। आप लोगों को कुछ चीटिंग भी करनी पड़े, जैसे मैं आप लोगों को मेडिकल के स्टैंडर्ड के रिगार्डिंग बता दिया है आई के लिए, इस तरीके से याद कर सकते हैं। फिर मैंने आप लोगों को देखिए बीपी के लिए बता देता हूँ, आप लोगों को बीपी ज़्यादा है तो नॉर्मली है, थोड़ा कॉफ़ी पी लीजिएगा, चाय पी लीजिएगा, उससे पहले बीपी जो है नॉर्मल हो जाता है। और वैसे भी वहाँ चार से पाँच बार टाइम देते हैं वो आप लोगों को बीपी नॉर्मल करने के लिए बोलते हैं। पानी का सहारा मत लीजिएगा दोस्तों, पानी से और ज़्यादा बीपी में प्रॉब्लम आ जाती है, तो पानी मत पीजिएगा। वैसे ही नॉर्मली आप लोग कूल रहेंगे तो बीपी और पल्स रेट है वो आप लोग को सेट रहेगा। पल्स रेट भी चेक करते हैं, पल्स रेट अस्सी तक आप लोगों को होना चाहिए। तो जब घबराते हैं तो पल्स रेट भी हाई हो जाता है, तो अस्सी तक ले लेते हैं पल्स रेट में भी। तो ये आप लोगों का मेडिकल प्रोसेस रहेगा। बाकी मेडिकल के रिगार्डिंग आप लोगों को किसी भी कैंडिडेट से कोई डाउट है तो ज़रूर मेडि-, मेडिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग कमेंट करेंगे, आप लोगों के जो भी कमेंट रहेंगे उसके रिगार्डिंग वीडियो बना दी जाएगी या फिर आप लोगों को कमेंट का जवाब दे दिया जाएगा। जी दोनों प्रोसेस करा दिए जाएंगे। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों को लगातार मिलती रहें।